हेलो दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ और लर्न एट होम में आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के अपने इस वीडियो में हम Memory Real टाइप के Tag को डिफाइन करना, उसका यूज़ और कैसे हम उसको एनिमेशन के साथ अटैच करते हैं वो सीखेंगे। क्योंकि ये एक एनालॉग टाइप का Tag है तो हमें इनपुट के लिए कुछ ना कुछ एनालॉग ग्राफिक्स का यूज़ करना पड़ेगा, जिसकी हेल्प से हम इनपुट Tag की वैल्यू को चेंज करेंगे और वही हम आउटपुट ग्राफिक्स के साथ असाइन करेंगे। तो चलिए देखते हैं हम सबसे पहला हमारा काम क्या है। हम एक Tag बनाएंगे एनालॉग टाइप का, वो हम अटैच करेंगे या फिर डायरेक्टली हम ग्राफिक्स क्रिएट करके उसके साथ Tag अटैच करके उसको डिफाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पर विजार्ड में। जब आप विजार्ड पर क्लिक करते हैं तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं जिनका आप यूज़ कर सकते हैं। चूँकि हम एनालॉग वैल्यू ले रहे हैं इसलिए मैं स्लाइडर सेलेक्ट करूँगा। स्लाइडर पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ एक स्लाइडर ड्रॉ कर लेता हूँ। अब इसको स्लाइडर को मुझे एक एनालॉग Tag के साथ अटैच करना है। तो सबसे पहला काम है मुझे इसको एक Tag देना। जैसे ही आप इस पर डबल क्लिक करेंगे एक इसकी प्रॉपर्टीज़ खुल के आ जाएंगी जिसमें आप इसको एनालॉग Tag डिफाइन करने के लिए पूछेगा। तो सबसे पहले मैं इसको एक एनालॉग Tag दे देता हूँ। सपोज मैंने Tag का नेम रखा सी, ठीक है। अब इसको हम लेवल दे सकते हैं, जैसे यहाँ स्लाइडर लिख के आ रहा है, आप अपनी मर्जी से चेंज करना चाहें वो चेंज कर सकते हैं। ये जो फिल कलर है, जितना जितना आप स्लाइडर मूव करेंगे फिल होगा वो रेड होता जाएगा और टेक्स्ट का कलर आपका ब्लू शो होगा। ये भी आप चेंज कर सकते हैं। और जो इस पर ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक की स्केलिंग कर रखी है वो भी आप चेंज कर सकते हैं। और जो टिक मार्क्स हैं उनकी वैल्यू भी हम चेंज कर सकते हैं। माइनर डिवीज़न थ्री कर रखा है और मेजर डिवीजन्स को फाइव कर रखा है, इसको भी हम चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ जो डिस्प्ले पे टेक्स्ट का कलर है वो भी हम चेंज कर सकते हैं। ठीक है, मैं इसमें सारी चीज़ें चेंज नहीं करता हूँ, मैं सिर्फ एक Tag डिफाइन कर रहा हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ आपको इस वीडियो में Tag, एनालॉग Tag यानी Memory Real Tag कैसे डिफाइन करते हैं वो सिखाना है। तो सबसे पहले सी को Tag देते हैं। जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे ये पूछेगा कि हमें सी जो Tag आप क्रिएट कर रहे हैं उसको डिफाइन कीजिए, क्या है ये। उसके लिए फिर मैं ओके पे क्लिक करूंगा। आप देख रहे हैं Tag डायरेक्टरी ओपन होके यहाँ पे आ गई। अब ऑलरेडी यहाँ पर जो डिफ़ॉल्ट सिलेक्शन रहता है वो Memory Real का रहता है, तो आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अदरवाइज आप टाइप पे क्लिक करेंगे और यहाँ से Memory Real पर क्लिक करेंगे। ओके, now okay press करने के बाद आप इसमें कमेंट दे सकते हैं कि आपका जो सी Tag है वो क्या है। सी Tag जो है हमारा Memory Real Tag है। ओके, तो आप इसको एक कमेंट डिफाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइम अगर आप इस सेम Tag को यूज कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए ये क्या है। ठीक है, मिनिमम और मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पर आपको शो हो रही है, ये आप चेंज कर सकते हैं। ठीक है, अब इसको हम क्या करेंगे, सेव कर देंगे। तो ये जो Tag है आपका, क्रॉस कर दीजिए, ये डिफाइन हो गया और स्लाइडर के साथ अटैच हो गया। ओके, अब हम स्लाइडर के साथ कोई ऐसी वैल्यू, ऐसा चीज अटैच करना चाहेंगे, ऐसा ग्राफिक्स अटैच करना चाहेंगे, जैसे जैसे हम स्लाइडर में Tag की वैल्यू को चेंज करेंगे उस पर वो वैल्यू चेंज होनी चाहिए। तो हम बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर ग्राफिक्स में ऐसे अटैच कर सकते हैं। सपोज हम एक मीटर लेना चाहते हैं, फिर से हम विजार्ड में जाएंगे, ओके, मीटर्स पे क्लिक करेंगे, एक एलईडी मीटर ले लेते हैं। चलिए, हम चाहें तो एनालॉग मीटर भी ले सकते हैं, थर्मोमीटर भी ले सकते हैं, स्पीडोमीटर भी ले सकते हैं, डिफाइन जैसे भी हम करना चाहें उसको कर सकते हैं। एक एलईडी मीटर मैंने ले लिया। अब क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करना है, इसको भी हमें एक Tag डिफाइन करना होगा एनालॉग टाइप का। चूंकि हम इसकी वैल्यू स्लाइडर से चेंज कर रहे हैं इसलिए हम सेम Tag डिफाइन कर रहे हैं जो हमने, वही इसको हम देंगे। तो हम इसको Tag दे देते हैं सी। दूसरा आप यहाँ पे देखेंगे लेवल, लेवल पे मीटर लिख के आ रहा है, तो आप इसको मीटर ही रहने देंगे। टेक्स्ट का कलर आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं। ठीक है, मिनिमम ज़ीरो और मैक्सिमम हंड्रेड, ये वही वैल्यू है जो आपने अपने स्लाइडर को दे रखी है। अगर आप स्लाइडर की वैल्यू को चेंज करते हैं मिनिमम और मैक्सिमम, तो यहाँ भी आप चेंज कर सकते हैं। और सपोज अगर आप, आप वहाँ पर आपने स्लाइडर पे ज़ीरो और हंड्रेड रखी है, यहाँ पर मीटर की रेंज आप ज़ीरो टू फिफ्टी कर देते हैं, तो फिफ्टी परसेंट वैल्यू स्लाइडर की ले जाने पर ही मीटर आपका हंड्रेड परसेंट शो करेगा। ठीक है, डिवीज़न जो है वो टेन का दे रखा है, यानी इन्होंने, अ, टेन के डिवीज़न में हंड्रेड तक लेके गए। तो टेन वैल्यू बढ़ाएंगे तो हमारा एक ग्लो होगा, एक मार्क ग्लो होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं one two three four ten LEDs आपकी दे रखी हैं। ठीक है, तो टेन वैल्यू बढ़ाने पर, एनालॉग वैल्यू बढ़ाने पर एक मीटर में एक एलईडी ग्लो होगी। अब इसको हम सेव कर देते हैं। ठीक है, अब इसको रन टाइम में लेके चलते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे जैसे जैसे मैं स्लाइडर की वैल्यू बढ़ा रहा हूँ, टेन लेके आया मैं, एक एलईडी ग्लो हो गई, ट्वेंटी लेके आया दूसरी एलईडी ग्लो हो गई, थर्टी पे तीसरी, फोर्टी पे चौथी, फिफ्टी पे पांचवी। इसी तरीके से मैं जैसे जैसे स्लाइडर को हंड्रेड परसेंट लेके जाता हूँ सारी एलईडी ग्लो कर जाती हैं, और जैसे जैसे मैं स्लाइडर को नीचे लेके आता हूँ वैसे वैसे इसकी एलईडीज स्विच ऑफ होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो ये तो हो गया आपका एनालॉग टाइप का Tag. और भी बहुत सारे टैग्स को हम डिफाइन करेंगे, तो हमारे साथ बने रहिए। Thank you so much for watching.